यह सरपंच है और दबंग है। लिहाजा ये सरपंच दबंग बात बात पर पिस्तौल निकाल लेता है और लोगों को धमकाता है, वो भी देसी पिस्तौल, मेड इन मुंगेर। आप देखिए कि यह दबंग सरपंच कैसे पिस्तौल लहराते हुए इलाके में भय पैदा कर रहा है। दरअसल यह विडिओ बिहार के मुंगेर के सरगंज थाना क्षेत्र के चौरगांव की है, जहां ग्राम कचहरी के सरपंच चंद्रशेखर आजाद उर्फ टनटन सिंह नशे में अपने खिलाफ चुनाव लड़ने की प्लानिंग करने वाले को धमकाने पहुंच गया। जानकारी के अनुसार चौरगांव में मदन सिंह के परिवार की एक महिला सरपंच टनटन सिंह के खिलाफ चुनाव की तैयारी में जुट गई। इस बात की सूचना जैसे ही टनटन सिंह को हुई तो वह गुस्से में सातवें आसमान पर चला गया और मदन सिंह के घर नशे की हालत में पिस्तौल लेकर फायर करता पहुंच गया और धमकी देने लगा कि रंभा देवी जो उसके घर की महिला है उसको पंचायत चुनाव में लड़ने से रोक दे, नहीं तो मदन सिंह को जान से हाथ धोना पड़ेगा। दबंग सरपंच ने फायरिंग भी की और पांच राउंड गोलियां भी चलाई। दबंग सरपंच के रौद्र रूप को देखकर मदन सिंह घर बंद कर लिया, लेकिन एक घर से सरपंच के इस करतूत का वीडियो बना लिया गया। घटना की सूचना मिलते ही थाना की पुलिस पहुंच गई और पुलिस को देखते ही सरपंच भागने लगा। पुलिस ने सरपंच को दौड़ाकर पकड़ लिया। प्रभारी थाना अध्यक्ष ने बताया कि पुलिस को देखकर सरपंच चंद्रशेखर आजाद उर्फ टनटन भागने लगा था, जिसका पीछा किया गया। थोड़ी दूर खेतों में नशे की हालत में सरपंच चंद्रशेखर आजाद उर्फ टनटन सिंह को पकड़ लिया गया, लेकिन पकड़े जाने से पहले सरपंच ने पिस्टल और गोली फेंक दी थी, जिसे पुलिस ने बरामद कर लिया है। बहरहाल अभी तो कोरोना की वजह से पंचायत चुनाव पर चर्चा नहीं हो रही है। चुनाव की सुगबुगाहट होते ही इस बार दबंग टनटन जैसे सैकड़ों टनटन टनटनाने के लिए बाहर निकल जाएंगे और तब बिहार का ये पंचायत चुनाव काफी रोचक बन जाएगा। खुलासा के लिए मुंगेर से अतहर खान की ये खास रिपोर्ट।